तो कहानी की शुरुआत में हम बेम नाम के एक लड़के को गैरेज में देखते हैं। ये कौन आर्टिस्ट है। यहाँ पर इससे मिलने के लिए एक आदमी आता है, जिसे कि बेम यहाँ पर ये बताता है कि उसके पास गवर्नमेंट का जमा किया हुआ ऐसा पैसा है जिसके ऊपर गवर्नमेंट ने ब्लैक कलर का पेंट लगा दिया है, क्योंकि ये ब्लैक मनी है और ये पेंट कभी भी उतरता नहीं है। लेकिन उसने इंडियन साइंटिस्ट से कुछ ऐसा केमिकल ले लिया है जिसकी हेल्प से वो इजीली इस पैसों को धो सकता है और वो ब्लैक पेंट मिटा सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे वो एक नोट को साफ करके दिखाता है। यहाँ पर वो आदमी खुद से भी एक नोट को साफ करता है जो कि पूरी तरह से क्लीन हो जाती है। तो अब बेम यहाँ पर इस केमिकल के और उन पैसों के बदले में अपनी फीस लेता है और वहाँ से निकल जाता है। लेकिन वो जैसे ही वहाँ से निकलता है उसके बाद वो आदमी ये नोटिस करता है कि सारे पैसे नकली हैं, सिर्फ वही दो नोटें असली थी। और अब सीन शिफ्ट होता है एक वीक बाद का, जहाँ पर हम ये देखते हैं कि बेम ने अपने सारे पैसे खर्च कर दिए। उसके बैग में अब थोड़े से भी पैसे बचे नहीं होते और इसलिए वो एक क्लब में जाता है। क्लब में यहाँ पर एक लड़की उसे ड्रिंक भेजती है, लेकिन उसे पता नहीं होता कि वो कौन है। और इससे पहले कि वो पता करे, उससे मिलने के लिए उसका फ्रेंड आ जाता है जिसका नाम होता है वोल। वोल यहाँ पर उसे ये बताता है कि उसने एक जगह पे एक घर में काफ़ी सारा पैसा देखा हुआ है, उसके पास पैसों की फोटोज भी होती है और उसका प्लान यही होता है कि वो लोग घर में जाकर के सारे पैसे चोरी कर लेंगे। इस घर के आसपास काफ़ी ज़्यादा हाई सिक्योरिटी बनी होती है और बेम अभी तक थोड़ा बहुत लोगों को ठगता था, तो उसके लिए एक प्रॉपर चोरी करना बड़ी बात होती है, इसी वजह से वो मना कर देता है। पर अब यहाँ पर कुछ लोग बेम को किडनैप करके लेकर के जाते हैं और एक शेख के सामने वो पहुंच जाता है। वो शेख उसे ये बताता है कि अभी मूवी के स्टार्टिंग में उसने जिस आदमी को ठगा है वो आदमी उसका कजन है और जो पैसे वो बेम को देकर के गया वो पैसे उसने शेख से चोरी किए थे। और अब शेख को अपने सारे पैसे वापस चाहिए। बेम बताता है कि उसने सारे पैसे खर्च कर दिए, वो भी सिर्फ एक ही वीक में। तो शेख बोलता है कि उसके पास एक वीक है, वो दोबारा से सारे पैसे कमा सकता है। बेम के पास कोई भी ऑप्शन नहीं होता है और अब वो उस चोरी के बारे में सोचने लगता है। वो अपने फ्रेंड जेरोम को भी बुलाता है जो कि इस वक्त काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजर रहा होता है। जेरोम भी उसके प्लान में शामिल हो जाता है और अब वो लोग जाते हैं कार से उस घर के सामने देखने के लिए कि घर के आसपास कितनी सिक्योरिटी है। वहाँ पर सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा टाइट होती है और वहाँ पर उनकी कार भी ख़राब हो जाती है। पर इसके बाद भी वहाँ पर दो गार्ड्स आते हैं और उन्हें ज़बरदस्ती वहाँ से निकाल देते हैं। आगे बेम दोबारा से क्लब में जाता है जहाँ पर वो आईवी से मिलता है। आईवी वही लड़की है जिसने कि पहले उसके लिए ड्रिंक भेजी थी। आईवी उसे बताती है कि ड्रिंक वो किसी और के लिए भेज रही थी, गलती से उसके लिए चली गई थी। पर अब यहाँ पर बेम और आईवी की फ्रेंडशिप हो जाती है और जल्दी ही वो लोग रिलेशनशिप में भी आ जाते हैं। अब एक दिन ऐसे बेम यहाँ पर आईवी के घर पे जाता है जो कि ये देखता है कि जिस घर से उन्हें चोरी करनी है वहाँ पर थोड़ी डिस्टेंस छोड़ करके ही आईवी का घर है, तो मतलब आईवी के घर से वो लोग वहाँ तक पहुँच सकते हैं। अब बेम का प्लान ये होता है कि वो लोग आईवी के घर से एक टनल बनाएंगे जो कि सीधे उसी जगह जाकर के खुलेगी जहाँ पर पैसे हैं। पर अब तक यहाँ पर एक वीक बीत चुका है तो शेख दोबारा से बेम को उठवा लेता है। पर अब बेम यहाँ पर शेख को अपना पूरा प्लान बता देता है और शेख यहाँ पर मान जाता है। बेम बोलता है कि उसे कुछ पैसे चाहिए इस पूरी प्लानिंग को एग्जीक्यूट करने के लिए। शेख भी इसके लिए मान जाता है और थोड़े पैसे उधार में दे देता है।
साथ में वो अपने कज़न को भी उसके साथ में ही रखता है कि कहीं बेम उसे धोखा दे करके निकल ना जाए। आगे बेम यहाँ पर अपने इस पूरे प्लान में वोल को भी मिला लेता है क्योंकि उन्हें टनल खोदनी है जिसे खोदने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा और क्योंकि उनके पास वक्त कम है तो वो लोग ये डिसाइड करते हैं कि वो लोग एक ट्राइब के दो ऐसे लोग को लेकर के आएंगे जो कि गड्ढा खोदने में स्पेशलिस्ट हैं और वो लोग उन्हीं लोग की हेल्प से जल्दी से गड्ढा खोद सकते हैं और इस पूरी चोरी को एग्जीक्यूट करने के लिए उनके पास एक ही दिन का टाइम होगा। बेम यहाँ पर रिजॉर्ट के दो टिकट्स लेकर के आता है और आईवी को उसके घर से लेकर के निकल जाता है। आगे वो आईवी को रिजॉर्ट पर ही छोड़ देता है और उसे कुछ काम है ऐसा बोल करके वो वापस चला जाता है। वो वापस से घर में आता है और यहाँ पर उनका टनल खोदना शुरू हो जाता है, लेकिन आईवी वहाँ पर बोर हो रही है इसलिए वो कहती है कि वो थोड़ी देर में वापस आ जाएगी, मतलब नेक्स्ट डे आईवी वापस आ रही है। और ये लोग गड्ढा खोदते खोदते काफी आगे निकल चुके होते हैं। इनकी टनल उस दूसरे वाले घर तक पहुंच गई है, लेकिन अब यहाँ पर नीचे इन सबका झगड़ा होने लगता है क्योंकि वोल को इनमें से किसी के ऊपर भी ट्रस्ट नहीं होता और ये झगड़े की नॉइज वहाँ पर गार्ड भी सुन लेते हैं और वो लोग उसी जगह के आसपास अपने कुत्तों को छोड़ देते हैं। पर अब यहाँ पर बेम आईवी के घर पर एक पार्टी रखता है और वहाँ पर अपने कुछ फ्रेंड्स को बुला लेता है। वहाँ पर वो म्यूजिक को इतना ज़्यादा लाउड कर देता है कि उनके टनल को खोदने की आवाज़ उसके नीचे दब जाती है और इस तरीके से वो लोग फाइनली टनल को खोदते खोदते उस रूम तक पहुंच जाते हैं जहाँ पर रूम में पैसे भरे होते हैं। वो एक एक करके सारे पैसों के कार्टन्स को टनल के थ्रू दूसरे घर में लेकर के जाते हैं जहाँ पर अब तक बेम ने सबको हटा दिया होता है और म्यूजिक भी बंद हो गया होता है। यहाँ पर वो लोग सारे पैसों को वैन में रख लेते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। वहाँ से निकलने के बाद वो लोग दोबारा से बेम के गैरेज में पहुंच जाते हैं जहाँ पर उन्हें जाकर के पता चलता है कि वोल को अभी भी उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है और वो यहाँ पर सबको गन पॉइंट पर ले लेता है और वो ये बोलता है कि इस काम को करने के लिए उसे उसकी बॉस ने बोला था। और तभी यहाँ पर वोल की बॉस आती है जो कि आईवी होती है। तो मतलब आईवी को स्टार्टिंग से ही सब कुछ पता था और उसने बेम का यूज किया था। इसके बाद वो यहाँ पर सारे पैसे लेकर के जा ही रही होती है कि तभी वहाँ पर शेख आता है क्योंकि शेख के कजन ने उसे सब कुछ बता दिया था। अब शेख का कजन यहाँ पर हर किसी को गन पॉइंट पर ले लेता है और सारे पैसे लेकर के निकल जाता है। उसके जाते ही यहाँ पर बेम भी गुस्से में चला जाता है और अब सीन शिफ्ट होता है कुछ वक्त बाद का, जहाँ पर हम देखते हैं कि आईवी एक जगह पर ऐसी बैठी होती है कि तभी उसके लिए ड्रिंक लेकर के बेम आता है। आईवी बोलती है कि इतनी मेहनत करने के बाद किसी को भी उसका हिस्सा नहीं मिला, तो बेम उसे बोलता है कि वो उसे उसका कट दे देगा। तो मतलब कि सारे पैसे बेम के पास में ही है। असल में बेम को पहले से ही पता था कि इतने सारे पैसे को देख करके कोई भी ग्रीडी बन सकता है, इसके लिए उसने पहले से ही प्लान करके रखा हुआ था। जब वो लोग यहाँ पर सारे पैसे वैन के अंदर डाल रहे थे तभी वहां पर आती है जेरोम की वाइफ। वो यहाँ पर वैसे ही सेम दूसरी वैन लेकर के आती है और उसे खड़ी कर देती है और पैसे वाली वैन लेकर के निकल जाती है। तो मतलब कि वो जिन पैसों को लेकर के आए थे वो सारे पैसे नकली थे और सारे पैसे बेम के पास में होते हैं। और इसी के साथ में मूवी के लास्ट में बेम यहाँ पर आईवी को प्रपोज कर देता है और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। इस मूवी का नाम था the millions, जो कि 2019 में रिलीज हुई है और ये काफ़ी सारी heist movies की थोड़ी थोड़ी स्टोरी को कॉपी करके बनाई गई है। तो अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.